IB 2024 के इंग्लिश के क्वेश्चंस को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? ओवी पे ओवी पेरोअस, ओवी पेरोअस यानी ओवरी। ओवी से क्या बनेगा? Ovary, O V ovary A R Y, ovary यानी जिसमें अंडा होता है। अंडा क्या होता है? पलता है। तो ओवरी ओवरी पेरोअस का मतलब क्या हो गया? अंडज। ओ वी आई ओ वी पे P A R O U S, parous, oviparous यानी अंडज। और वी वी पेरोअस का मतलब क्या हो गया? V I V I, V V parous यानी पिंडिज, जो पिंड से बनता हो। <clears throat> ओवी पेरोअस का मतलब जो अंडे से बनता हो। नेक्स्ट ये कह रहा है choose the correct word which is nearest the same meaning as the word clandestine. Clandestine का मतलब क्या होता है? गुप्त, C L A N, clandestine, D E S T I N E, clandestine. Clandestine का मतलब क्या हो गया? गुप्त। और इसका साइन बताओ जो सेम मीनिंग करता हो, तो क्या हो? कोवर्ट। कोवर्ट का भी मतलब क्या हो गया? गुप्त, C O V E R T, covert का मतलब क्या हो गया? गुप्त। नेक्स्ट टीनासियस। टीनासियस का मतलब क्या हो गया? दृढ़, जो अटल हो, जो क्या हो? दृढ़ हो। टीनासियस, जैसे टीन की चीज़ें क्या होती हैं, कहते हैं लोग ना कि ये टीन का है, टीन का बना हुआ है, टीना, C S C I O U S, tenacious यानी जो टीन का बना हो। अब टीन की बनी हुई चीज़ें क्या होती है? अटल होती है। टीन का क्या होता है? फार्मूला एस एन होता है ना, टीन। तो टीन क्या होता है? अटल होता है, टीनासियस। और इसका क्या बताना? एंटोनिम बताना है, तो क्या हो गया? डो, docile, D O C I L E, docile का मतलब जो कि विनम्र हो, जो टला जा सके, जो अटल ना हो, जो दृढ़ ना हो, जो ढीठ ना हो। दृढ़ का एक और मतलब होता है ढीठ, जो ढीठ हो। टीना, टीना क्या है? टीना एक ढीठ लड़की है, टीना एक ढीठ लड़की है। टीना देखे हो ना फिल्म में भी टीना नाम की लड़कियां होती हैं, उसका जिक्र किया जाता है। तो टीना का मतलब क्या है? टीना ढीठ लड़की है। ढीठ का मतलब हो गया दृढ़, और विनम्र का मतलब हो गया docile, D O C I L, docile का मतलब क्या हो गया? विनम्र। स्टूबर्न का मतलब भी वही हो गया, जिद्दी, S T U double B O R N, stubborn, ये हो गया जिद्दी।
नेक्स्ट, आर्चीव। आर्चीव का मतलब क्या हो गया? पुरालेख। A collection of historical documents or records providing information about a place, institution or group of people. जो क्या रिकॉर्ड्स प्रोवाइड करता हूँ, प्लेस का रिकॉर्ड देता हूँ, इंस्टीट्यूशन का देता हूँ या फिर ग्रुप ऑफ पीपल्स का देखता हूँ, वो हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट को क्या बोलेंगे? उस हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट को जो रिकॉर्ड देता हूँ किस चीज़ का, प्लेस का, इंस्टीट्यूट का या फिर ग्रुप ऑफ पीपल का, उसे बोलेंगे archive. A R C H I E V E, archive, A R C H I V E S, A R C H I V E S. Condemn का मतलब होता है निंदा, और अधीर, ये भी एक वर्ड है, ए डी एच, अधीर है, D H E R E. अधीर का मतलब कहते हैं लोग ना अधीर है, अधीर मत बनिए। तो अधीर का मतलब क्या हो गया, ज़्यादा धैर्य धारण के लिए, घबराइए मत, ज़्यादा पैनिक ना करिए। तो अधीर लोगों को मनाना क्या होता है, बहुत कठिन होता है कि वो लोग क्या करते हैं, बहुत जल्दी पैनिक करते हैं। और कंडेम का मतलब हो गया निंदा करना, सी ओ एन कन D E M N, condemn, इसका मतलब हो गया निंदा करना, C O N condemn, D E M N, condemn का मतलब क्या हो गया, निंदा करना। ये स्पेलिंग एरर में भी आता है, तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। कंडेम्ड का मतलब हो गया निंदा करना, और अधीर का मतलब क्या हो गया, मनाना। जो अधीर <clears throat> बहुत जल्दी वो लोग पैनिक कर जाते हैं। अधीर नहीं होता, हिंदी वर्ड है अधीर। अधीर एक हिंदी वर्ड है। अधीर यानी जिसके पास धीर ना हो, धैर्य ना हो, धैर्य जिसके पास ना हो, जैसे छोटे बच्चे उनके पास धैर्य नहीं होता है, बहुत ज़्यादा मुझे ये चीज़ चाहिए तो चाहिए, जिद कर लेते हैं, तो उन्हें मनाना बहुत कठिन होता है ना। तो अधीर का मतलब हो गया मनाना। नेक्स्ट, अपेरेंट, एक वर्ड आया था जिसे इनकरेक्टली स्पेल्ड में आया। अपेरेंट का मतलब विनम्र, और इसकी स्पेलिंग क्या हो गई, पेरेंट है ना, P A R E N T. देखो पेरेंट का स्पेलिंग क्या होता है, P A R E N T, parent. Parent हो गया, इसमें ए पी आर ऐड कर दो तो अपेरेंट हो गया। और देखो यहाँ पे ए एन टी दिया था इसलिए रॉन्ग है। अब अपेरेंट में क्या होगा, A P A double P A R E N T, A double P A R E N T. Parent में ए पी ऐड कर दोगे तो अपेरेंट हो जाएगा।
ये वर्ड हो गया। दूसरा चीज़ अलाउंस है, अलाउ करना, कुछ चीज़ को अलाउ करना, उसमें ए एन सी ऐड कर दिया गया है तो क्या हो गया? अलाउंस। एप और peace, P E A S E, peace और मेंट ऐड कर दिया तो अपीसमेंट हो गया। नेक्स्ट ये कह रहा है equa, E Q U A N, equi, equi, equanimous, A N I M O U S, animous है ना, इसमें E Q U A, equi, E Q U A, equanimous यानी समदर्शी, जो सबको इक्वल देखता हो। क्या करता हो? इक्वल देखता हो, यानी समान दृष्टि से देखता हो, एनिमस। जैसे होता है luminous, L U M I N O U S, luminous का मतलब जो दिखा जा सके, जो प्रकाश करता हो, प्रकाशशील वस्तु है, उन्हें क्या होता है? ल्यूमिनस। तो एनिमस का मतलब होता है देखना, एनिमस का मतलब क्या होता है? देखना, A N I M O U S. इसको याद कैसे करोगे? ल्यूमिनस, दीप्त वस्तु है जो प्रकाश उत्पन्न करती है, उन्हें क्या बोलते हैं? Luminous, L U M I N U O U S, luminous. तो equi, equi, E Q U A N I M O U S, equanimous का मतलब हो गया समदर्शी। और एनेक्सियस इसका एंटोनिम है। एंटोनिम क्या है? एनेक्सियस यानी जो चिंतित हो, जो सबको समान दृष्टि से ना देखता हो, तो एनेक्सियस हो गया। A N X I O U S, anxious. Seren, serenity का मतलब बताया है ना आप लोगों को, शांत होता है। Serene, S E R E N, serene का मतलब हो गया शांत, सेरेनिटी का मतलब हो गया शांति, कूल माइंड। कूल माइंड इसका क्या हो गया? साइन हो गया सेरेनिटी का, और दोनों का मतलब क्या हो गया? शांति। सेरेन वर्ड से बना है, एस ई आर ई एन और I T Y. Camouflage, C A M O U, camou और flag, F L A G, camouflage का मतलब क्या हो गया? डुप्लीकेट, यानी कहते हैं ना, अ, किसी चीज़ को कॉपी कर लेना, किसी चीज़ की कॉपी बना लेना। कैम्यूफ्लैग का मतलब क्या हो गया? आप किसी के भी फ्लैग की कॉपी नहीं कर सकते हो ना, तो कैम्यूफ्लैग का मतलब क्या हो गया? आप किसी चीज़ को अगर कॉपी कर लो उसे बोलेंगे कैम्यूफ्लैग।
पेटीट, पेटीट का मतलब पीठ थपथपाना, पीठ है ना, patted, P A double T E D, patted का मतलब क्या हो गया? पीठ थपथपाना, P A double T E D. Pat और टीड, देखो इसको अलग कर देते हैं, पेट प्लस टीड, पेटीड का मतलब हो गया पीठ थपथपाना। पीठ किसी चीज, किसी भी व्यक्ति का पीठ थपथपाना हो तो उसे क्या बोलेंगे? Patted, P A T pat और डबल टी ई डी, ठीक है, टी ई डी ऐड कर दोगे तो पेटीड हो जाएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है? वी ऑट टू फॉलो हो जाएगा ना, we what ought to follow, we ought to follow हो जाएगा। ये कह रहा इनकरेक्टली बताना है कि कौन सा इनकरेक्ट है या फिर कौन सा करेक्ट है। तो ई आर एस टी अर्स्ट और वाइल, डब्ल्यू एच आई एल, यहाँ एच नहीं होगा, क्या होगा? E A R E R S T erst और while, W H I L E, erstwhile का मतलब भूतपूर्व, वाइल होता है ना, वाइल मतलब क्या हो गया? भूत, वाइल का मतलब हो गया भूत, और अर्स्ट का मतलब पूर्ण, भूतपूर्ण। बाकी और वर्ड्स हैं प्रोपिटेट, प्रोपीटिटेट, प्रोपिटिटेट का मतलब क्या हो गया? संतुष्ट करना। प्रो कहते हैं ना, प्रो वर्जन आपने लिया है कि नहीं, इसका प्रो पेड कोर्स लिया नहीं, प्रोपिटेट का मतलब हो गया संतुष्ट करना। वोसीफेरस, वोरासियस होता है ना, वोरासियस, एक होता है वोरासियस, एक होता है वोसीफेरस। वोसीफेरस का मतलब होता है आउट स्पोकन। फेलिसिटी, फेलिसिटस का मतलब हो गया फैसिलिटी देना, फैसिलिटी देना। लेकिन यहाँ पे गौर करने वाला चीज़ है कि यहाँ ए है और वहाँ क्या है, ई है। यहाँ क्या है, ए है और वहाँ ई है। तो फैसिलिटीज का मतलब हो गया परम सुख, आनंद, फैसिलिटी देना, फैसिलिटी देने पे ही तो सुख भी प्राप्त होती है। और अर्स्ट वाइल बताए थे, erst E R S T, erst और while W H I L, while का मतलब हो गया भूत, तो अर्स्ट वाइल का मतलब क्या हो गया, भूतपूर्ण। फिर we ought to traffic rules बताई दी, अर्स्ट वाइल बताई दिए। इनमें कौन सा अलग है, does not fit in the group. Odd one out जैसे होते हैं ना रीजनिंग में, वैसे ही ये भी है। तो सेंटीमीटर, सेंटीग्रेड और डेसिमल, ये सब मेजरमेंट्स यूनिट्स हैं। सेंटीमर, सेंटीमीटर दूरी को नापता है, सेंटीग्रेड टेम्परेचर को नापता है, डेसिबल ये ध्वनि से रिलेटेड है, ध्वनि को डेसिबल में नापते हैं। साउंड को किसमें नापते हैं, डेसिबल में।
लेकिन सेंटीपेड क्या है? दस पैरों वाला। तो ये तो पैरों के बारे में बता रहा है ना कि दस पैर हैं जिसके पास, उसे सेंटीपेड करेंगे। C E N T I centi और पेड पी ई डी ई। देखो पेड है ना, पी ई डी ई, तो जहाँ भी वर्ड ये लगेगा पी ई डी ई पेड, उसका मतलब होता है पैर। तो ये याद रखना, ये एक वो हो गया रूट वर्ड हो गया pede, P E D E. Many a time statement made by our politicians is not borne out by fact. Out by fact ये एक पूरा फ्रेज है कि बहुत बार जो पॉलिटिशियन जैसा बोलते हैं वैसा होता नहीं है। आउट बाई क्या होता है? फैक्ट होता है। तो ये पूरा क्या है? एक वन फ्रेज है, out by what fact. Lieutenant बताई दिए लाई, लेफ्टिनेंट झूठ नहीं बोलते हैं ना, एल आई लाई। और टेन दस टुकड़ियों का क्या होता है? सरदार होते हैं। और ए एन टी एंड का मतलब हो गया चीटी, दस टुकड़ियों के, चीटियों के दस टुकड़ियों के सरदार को क्या बोलते हैं? लेफ्टिनेंट। और लिखते कैसे हैं? क्योंकि लाइटिनेंट वो झूठ नहीं बोलते हैं, तो इसलिए ये हो गया। कर्नल, सी ओ कोलो एन ई एल, कॉलोनील। कर्नल को क्या बोलते हैं? कर्नल को लिखते पढ़ते कर्नल है, और लेकिन बोलते कॉलोनील इंग्लिश में, C O L O N E L. तो नील है ना, colony, C O L O N E, colony है ना। तो कॉलोनी में सब कर्नल साहब को क्या करते हैं? बहुत इज्जत देते हैं। तो कर्नल का पता ही चल गया, कॉलोनी में से कर्नल बन गया। कर्नल में कॉलोनी, कॉलोनी में कर्नल साहब रहते हैं, तो वहाँ से आइडिया लग गया। As nobody supported him all his plans fail through, all his plans fail through. As nobody, किसी ने सपोर्ट नहीं किया, जिससे क्या हुआ, उसका प्लान फेल हो गया, फ्ले हो, फेल हो गया थ्रू। तो फेल के साथ क्या लग गया? थ्रू लग गया। ये क्या कह रहा है? विटी का मतलब क्या होता है? W I double T Y, witty का मतलब विनोदपूर्ण या फिर सरस। और सरस के लिए एक और वर्ड आता है sappy, S A double P Y. Sappy का मतलब क्या हो गया? सरस। Witty W I double T Y, witty का मतलब क्या हो गया? विनोदपूर्ण। एफेबल का क्या हो गया? फ्रेंडली।
A double F A B L E, affable का क्या हो गया? फ्रेंडली। तो एफेबल नेचर का है कोई व्यक्ति या फिर फ्रेंडली बिहेवियर है। A double F A B L E, fable. Fable में क्या ऐड किया गया? ए एफ ऐड किया गया है। तो एफेबल का मतलब क्या हो गया? फ्रेंडली नेचर का व्यक्ति, जो व्यक्ति क्या हो, फ्रेंडली नेचर का हो। ये हो रहा है कैप्रीसियस यानी मनमौजी। व्हिम्सिकल का तो आप लोग जानते ही हैं, फनी होता है। कैप्रीसियस का साइनो एंटो बताना है, तो कैप्रीसियस का एंटो क्या होगा? रीजनेबल। कैप्रीसियस का एंटो क्या हो गया? रीजनेबल। और कैप्रीसियस का हिंदी क्या होता है? मनमौजी। जैसे कैप पहनना होता है ना, अब कोई मनमौजी कैप पहनता हो, मन करे तो पहनता हो, ना मन करे तो उतार देता हो। तो कैप्रीसियस का मतलब क्या हो गया? मनमौजी। अब बीम गिव अप, गिव के साथ क्या लगता है? अप तो लगता है ना, give up. And the roof come crashing down. जैसे ही बीम गिव अप किया, रूफ यानी छत क्या हुआ? क्रैश डाउन हो गया, गिर गया। ये भी कर ही लोगे। The biker was found not wearing helmet at the time of accident. At the time of what? Accident के समय क्या पाया गया कि ड्राइवर ने हेलमेट नहीं पहन रखा था। Let the suitcase be locked. Lock the suitcase का क्या हो जाएगा? Passive. Let the suitcase be locked. Abort, abort का मतलब क्या होगा? A B O R T. जैसे मिशन अबोर्ट होता है ना, मिशन क्या? M I double S I O N, mission abort. Mission abort का मतलब मिशन निसफल हो जाना। अबोर्टिव का मतलब हो गया निसफल होना, इनइफेक्टिव। अबोर्ट से ही बना है abortive, A B O R T I V. Abortive का मतलब इनइफेक्टिव। मिशन अबोर्ट होता है ना, वही चीज़ है। Every cloud has a silver lining. कहते हैं ना रात के बाद फिर से सवेरा होता है। Bad times will eventually give up by the better times. हर रात के बाद क्या होता है? एक सुनहरा सवेरा होता है, better times. Bad times will eventually give give way to the better times. बुरे समय में अगर आप अच्छे से रहते हो तो बाद में अब तक आपके लिए बेटर टाइम आता है। तो every cloud has a silver lining. Opportunity, opportunity का मतलब क्या हो गया? इसका बताना है कि कौन सा सही है अपॉर्चुनिटी में, तो ओपी हो गया। कहते हैं ना ओपी भाई, ओपी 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 कहते हैं ना, आजकल तो बहुत बच्चे ओपी वर्ड यूज करते हैं। ओपोर अपोर्ट हो गया, P O R T, port और unity, U N I T Y.
तो सारे पोर्ट्स को यूनिट यूनिटी से कनेक्ट कर दो तो अपॉर्चुनिटी बन जाएगा, जिसमें सारे पोर्ट्स क्या हो गए, यूनिटी यूनिटी से आ गए। यूनिटी भी एक वर्ड ही है, U N I T Y, और पोर्ट भी आप लोग जानते ही हो। <clears throat> और ओपी भाई, ओपी भी आप लोग जानते हो, ओपी कहते हैं लोग ना, ओपी भाई, ओपी। ओपी वर्ड आजकल बहुत ही यंगेस्ट लोग यूज करते हैं। तो अपॉर्चुनिटी हो गया ओपी, और फिर अगर अलग से P O R T port और यूनिटी। यूनियन का बताओ, फेडरेशन हो गया। यूनियन का क्या हो गया, फेड और ration, R A T I O N, feder है ना, F A D E R, अच्छा एफ ई है, फेड, एफ ई डी, एक होता है फेड, फेड का मतलब धुंधला करना, ये क्या है, फेडर है, फेडरेशन है, federation, federation, F E D E R A T I O N. Millet आप लोग जानते हो, बाजरा को बोलते हैं, M I double L A millets, M I double L E T S, M I double L E T S, millets का मतलब क्या हो गया, बाजरा, M I double L E T S, millets. और सीरियल, रियल होता है ना, अनाज क्या करता है, रियल पावर देता है, सेरियल, सेरियल का मतलब क्या हो गया, अनाज, और मिलेट का मतलब क्या हो गया, बाजरा, M I double L E T S. और cereal, C E R E A L S, cereals का मतलब क्या हो गया, अनाज, C E R E A L S. तो अनाज खाते हुए लोग सीरियल देखना पसंद करते हैं ना, खाना खाते समय, अनाज खाते समय आप क्या देखते हो, सीरियल देखना पसंद करते हो। तो सीरियल का मतलब क्या हो गया, यहाँ दिया है सीरियल का मतलब हो गया अनाज, सी ई आर, सी और रियल। डेफिल का मतलब हो गया अपवित्र, D E F I L. देखो फाइल है, अगर फाइल किसी करप्ट पर्सन के पास चला जाएगा, भ्रष्टाचारी व्यक्ति के पास चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा, अपवित्र हो जाएगा। तो इसका एंटोनिम बताना है, डेफी डिफिल का एंटोनिम क्या हो गया, purify, P U R I, purify, F Y. और डिफिल का मतलब क्या हो गया, अपवित्र, D E F I L E, defile का मतलब हो गया अपवित्र। कमोशन का मतलब आप सभी लोग जानते हो, हल्ला गुल्ला, सी ओ, कॉम, कॉम होता है ना, कहते हैं लोग ना कॉम क्या कर रही है, कॉम का मतलब एक सोसाइटी, एक जाति हो गया। कॉम क्या कर रही है, मोशन में, यानी बहुत हल्ला गुल्ला कर रही है। कॉम क्या है, बहुत मोशन में है, यानी हल्ला गुल्ला कर रही है, कमोशन। चाओस का मतलब क्या हो गया, अव्यवस्था, डिसॉर्ड, डिस, डिस्कॉर्ड। चाओस का मतलब क्या हो गया, अव्यवस्था, D I S C O R D, discord का मतलब अव्यवस्था।
डिस्कॉर्ड कर दिया गया ना, यानी अव्यवस्थित कर दिया गया। और चाओस का मतलब क्या हो गया? वो चाव से खाने वाला चीज़ नहीं है, चाओस का मतलब हो गया अव्यवस्था, ये याद रखना। तो इसका एंटोनिम पूछा था तो अरेंजमेंट हो गया, ए डबल आर, आर है और range, R A N G E, R फिर रेंज और मेंट, M E N T. वाइदर का मतलब विथ है, W I T H with, और ई आर ऐड कर दोगे तो विथर हो जाएगा। डब्ल्यू आई विथ है और ई आर ऐड कर दिया गया, विथ में क्या ऐड किया गया है? E R, with plus E R, तो हो गया विदर। विदर का मतलब सूख जाना, मुरझा जाना। और इसका एक साइनो होता है श्रीवल, राइवल है ना, एस एच और rival, R I V L, rival का मतलब मुरझाना। देखो राइवल का मतलब एक होता है रिवाइवल, युद्ध करना, रिवाइवल बदला लेना। तो राइवल का मतलब हो गया मुरझा जाना, बदले की आग में व्यक्ति क्या होता है, मुरझा जाता है। तो विथ यानी खुद के अंदर ही अंदर क्या होता है, वो जलता है। तो विथ और अर, विदर का मतलब हो जाएगा मुरझा जाना। और इसका एक और साइन होता है shrivel, S H R I V E L. Contagious का मतलब संक्रामक। कॉन्टाजियस, कॉन्टैक्ट में आने से क्या होगा, वो चीज़ आ जाएगी। तो कॉन्टाजियस का मतलब हो गया संक्रामक। अभी बताया था ना wither, W I T H E R, wither का मतलब मुरझा जाना। विथ मतलब खुद से ही क्या होना, अंदर अंदर जलना। तो विदर का मतलब होता है सूख जाना, मुरझा जाना। जैसे flowers and leaves wither, W I T H, with और ई आर ऐड किया गया, विदर अवे इन अटम। एक है पर फंक्स, पर फंक्शन है ना, फंक्शन, पर फंक्शनरी, पर और उसमें क्या ऐड किया गया functionary, F U N C T I O N, function वाला है ना, फंक्चरी। पर फंक्चरी का मतलब इनकरेक्ट बताना है, तो ये इनकरेक्ट है, फंक्चरी। ये पी यू आर नहीं होगा, पी ई आर होगा। पर फंक्टरी, असावधान। पैली पैलिएट, पैलिएट का मतलब कम करना। कर्टेल, कर्टेल इसका क्या होगा, साइनो। कर्टेल का मतलब क्या हो गया, shorten, shorten, abridge, A B R I G E, shorten का मतलब कम करना, अब्रीज का मतलब कम करना, पेलिएट का मतलब क्या हो गया, कम करना। P A double L I A T E, palliate का मतलब क्या हो गया, कम करना।
एक्वेंटेंस का मतलब चीर परिचित, A C Q U A, aqua होता है ना, एक्वा का मतलब क्या होता है, A C Q U A, aqua का मतलब water. Aqua, aqua in, I N, aqua in और tense, T E A N, T E N C S C वाला टेंस नहीं है, T E N S C वाला tense, T A N C E वाला, ए एन सी लास्ट में तो आता ही, आप लोग जानते ही हो, किसी वर्ड के लास्ट में ए एन सी आता है। टेंस है T A N C E, tense में क्या किया गया, T A N C, aqua A Q U A और इन और फिर टेंस टी एन सी। केवल वर्ड्स देख लेते हैं फटाफट। जैसे ये tooth and nail, tooth and length का क्या होगा, with all their might, tooth T W T H, teeth होता है ना, T E A T H, और एक होता है टूथ, तो टूथ का मतलब दांत और नेल का मतलब नाखून, टूथ एंड नेल का मतलब with all their might, with all their what might, with all माने सबके साथ, देयर माइट सबका साथ सबका विकास, टूथ एंड नेल दांत भी और नाखून भी, दांत भी और नाखून भी, यानी with all their minds, might है ना, M I G H T, with all their might का क्या हो गया, tooth and nail. Wayward, wayward का मतलब स्वच्छंद, वे वार्ड का मतलब क्या हो गया, स्वच्छंद। वे वार्ड, अपने वार्ड को क्या करना चाहिए, अपना जो इलाका अपना वार्ड है उसको साफ रखना चाहिए। वे वार्ड का मतलब, वे का मतलब हो गया रास्ता। वार्ड में कहते हैं ना, वार्ड मेंबर लोग बताते हैं कि जीतेंगे तो क्या करेंगे, रास्ता साफ रहेगा, नालियाँ साफ रहेंगी, पूरे रास्ते पे हमेशा सफाई कर्मी सुबह सुबह साफ सुथरा कर देंगे। तो वे का मतलब हो गया रास्ता, और वार्ड का मतलब वार्ड का, वार्ड का नाश्ता क्या, रास्ता क्या होगा, साफ सुथरा होगा। नादिर का मतलब N A D I D I R, Nadir का मतलब नीचे, N A D I R, Nadir का मतलब क्या हो गया, नीचे। और वे वार्ड का मतलब वे और वार्ड, वार्ड का रास्ता क्या होगा, स्वच्छंद। वे वार्ड का मतलब क्या हो गया, स्वच्छंद, साफ। ऑब्लिक, आप लोग ये, ये वर्ड देखते हो ना, ऑब्लिक, ऑब्लिक करके, तो ऑब्लिक यही है, O B L I Q U E. Oblique में क्या है, क्वेश्चन क्यू यू ई वाला है ऑब्लिक, और ये साइन है ऑब्लिक का।
Inadvertently, advertently, tently, advert effect, advert का मतलब क्या होता है? बुरा प्रभाव। एडवर्स का मतलब क्या हो गया? विपरीत। Inadvertently, T E N T L Y. एक होता है intention, I N T E N T I O N, intentional मतलब जानबूझकर। और एक होता है अनइंटेंशनल, अन यू एन और intention, I N T E N, हमें इंटेंशन नहीं थी आपको कुछ दुख पहुंचाने की, अनइंटेंशनल था। अनइंटेंशनल का क्या हो गया साइनो? इन एडवर्टेंसली, अनजाने में। Advertently, T E N T L Y, advertently यानी अनजाने में। Unintentional, unintention, T E N T I O N A L, unintentional. Politician are excellent क्या at handling strike. Excellent, excellent के साथ क्या लगा है? एट प्रीपोजिशन लगा है। एट व्हाट? हैंडलिंग, क्या handle? Strike related issues. Politician are excellent at, excellent है एट हैंडलिंग स्ट्राइक इशूज, तो एक्सीलेंट के साथ क्या लगेगा? एट लग जाएगा। हर्बीवोरस आप लोगों को पता ही है, हर्बल प्रोडक्ट्स आते हैं ना, शाकाहारी प्रोडक्ट, उनमें कोई तरह का वेग, वीगन चीज़ नहीं होता है। और कार्निवोरस का मतलब हो गया मांसाहारी, कार्निवोरस यानी मांसाहारी, हर्बीवोरस यानी शाकाहारी। जैसे देखो हो गए कि जंगल वगैरह घुमाने के लिए टूरिस्टों को ले जाया जाता है, तो कई बार कार पे क्या होते हैं, शेर या फिर जानवर जंगली हमला कर देते हैं मांस कि वो मतलब खा सके उनको, तो कार पे हमला हो रहा है ना, कार्निवोरस। कार्निवोर का मतलब मांसाहारी और हर्बीवोर का मतलब शाकाहारी। तो गाऊ, काऊ क्या है? हर्बीवोर है, और शेर क्या है? कार्निवोर है। डिमेंटिया, मेंटल से मेंटिया बना है, मेंटल वर्ड से क्या बना है? मेंटिया। तो डिमेंटिया का मतलब क्या हो गया? लॉस ऑफ मेमोरी। किसी व्यक्ति की मेमोरी लॉस हो जाए तो उसे क्या बोलेंगे? लॉस ऑफ मेमोरी को बोलेंगे डिमेंटिया। डिमेंटिया यानी लॉस ऑफ मेमोरी। गुलिबुल का पता ही है, भोला भाला। बी और living, L I E V, एक होता है live, L I V I N G. तो जो सीधा साधा जीवन जीता नहीं, कई लोग तो भोला भाला जीवन जीते हैं, लिविंग समझ में आता है बात से उनके काफ़ी गुलिबल है, गुली बुली उनको गोल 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 मोल घुमाया जा सकता है, गुलिबल है। तो be living, L I E V I N G, be living का मतलब वो भी हो गया भोला ही भाला, सेम मीनिंग है। गुलिबल का साइन है जी यू डबल एल, Gullible, B L E, gullible यानी जिन्हें गोल गोल घुमाया जा सके, गुल करिए, गुल किया जा सके। कई लोग होते हैं गुल खिलाना, गुल खिलाना मतलब मूर्ख लोगों को, भोले भाले लोगों को मूर्ख बनाना। गुल और लिबल, गुलिबल का साइन क्या होगा? बी बी और living, L I E V I N G, living, be living, live वाला है। तो ये वर्ड याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। लाई है ना, अच्छा लाई वाला, living, L I V I N G, lie का मतलब झूठ बोलना। देखो गुलिबल का मतलब भोले भाले लोगों से क्या किया जाता है, झूठ बोल के उनको मूर्ख बनाया जाता है। भोले भाले लोगों को क्या किया जा रहा है, लाई किया जा रहा है, झूठ बोला जा रहा है, झूठा होना, झूठा, बी का मतलब होना होता है, झूठा होना यानी उनको झूठला देना, भोला है तो इसलिए मूर्ख बना देना। An unconventional style of living को क्या बोलेंगे? Bohemian. An unconventional style of living को क्या बोलेंगे? Bohemian. B E B हो hemin, H E M I N, bohemian का an unconventional style of living. Only sustained effort can bring out, bring के साथ क्या प्रीपोजिशन लगता है? आउट। तो ये भी याद रखना, ब्रिंग के साथ क्या प्रीपोजिशन लगता है? आउट। डिफिडेंस का मतलब जानते हैं? संशय, D I double F I D E N C. Shyness का मतलब शर्मीला। पेंचेंट का मतलब होता है लगन, झुकाव, तीक्ष्ण। शार्पनेस, किस तरफ आपका झुकाव है, किस तरफ शार्पेज है, लगन है आपका। पेंचेंट का मतलब झुकाव हो गया, लगन हो गया, शार्पनेस हो गया। लगन झुकाव से जुड़ा हुआ है, झुकाव का मतलब होता है शार्प, शार्प, शार्पनेस, ठीक है। तीक्ष्ण, पेंचेंट का मतलब तीक्ष्ण भी होता है। और diffidence, D I double F I D E N C, diffidence का मतलब हो गया संशय। तो ये भी वर्ड याद रखना, D I double F I D E N C, diffidence, संशय। विपिड, वेपिड है ना, वेपिड का मतलब हो गया dull, V A P I D, vapid का मतलब क्या हो गया? डल, नीरस, V A P I D, vapid. एक होता है rapid, R A P I D, और एक होता है vapid, V A P I D. तो वेपिड का मतलब क्या हो गया? नीरस। और रैपिड का मतलब क्या हो गया? रैपिड, तेजी से, फ्रीक्वेंटली, रैपिड फायर राउंड होता है ना। और वेपिड का मतलब क्या हो गया? नीरस, V A P I D, vapid का मतलब हो गया नीरस। एक डिफिडेंस पढ़ा है, उसका मतलब हो गया संशय, D I double F I D E N C E, diffidence यानी संशय।
पेन पेंटोमाइम यानी मूक का अभिनय। जैसे जोकर कई लोग देखो ना, जोकर शांत रह के, मूक रह के, यानी बिना बोले अभिनय करता है, नाटक करता है, उसे बोलेंगे पेंटामोमिमी। Penta, P A N T O, panto. तो मान लो पेंटो नाम का क्या है, जोकर है, जो कि बिना बोले क्या कर रहा है, अभिनय कर रहा है, तो पेंटो मिमी का मतलब हो गया मिमिक्री कर रहा है। मिमी का मतलब हो गया मान लो मिमिक्री करना, इशारे में कुछ करना, तो mimicry pantomime, M I M E, pantomime का मतलब मूका अभिनय। मीम आजकल नहीं चलता है, बहुत सारे मीम्स चल रहे हैं, तो पेंटोमीम का मतलब क्या हो गया, मूका अभिनय। तो यही लास्ट क्वेश्चन था, बाकी ये तो रीड करना है और ग्रामेटिकल एरर बताना है, तो फर्स्ट पार्ट में एरर है। ईच पार्टिसिपेंट, ईच पार्टिसिपेंट नहीं होगा, ईच पार्टिसिपेंट्स आर, क्योंकि आर प्लूरल के लगाना तो पार्टिसिपेंट्स होगा, P A R T I C I P A N T S या एस लगेगा। यही लास्ट क्वेश्चन था। करते हैं सेशन को द एंड, नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे।